हेलो गाइस, अब आगे सब लोग उसे आवाज की तरफ देखते हैं जहां पर वीर खड़ा हुआ था। उसके चेहरे पर अजीब से भाव थे, ना तो वह गुस्से में लग रहा था और ना ही वह खुश लग रहा था। वह उन सबके पास आता है और शौर्य को अपनी गोद में उठाकर सीधा उसकी आंखों में अपनी आंखें डालकर,
बेटा तुमसे किसने कह दिया कि अगर यह छोटा छछूंदर हाँ करेगा तो मेरी भी उसमें हाँ है। जब तुम अपनी होने वाली सासू माँ से इतने प्यार और इज्जत के साथ उसकी बेटी का हाथ मांग रहे हो तो मेरे साथ यह ना इंसाफी क्यों? मुझे भी इज्जत चाहिए, मुझे भी सम्मान चाहिए, मुझे भी थोड़ा भाव चाहिए। वीर की बात सुनकर वहां खड़े सभी अपना सिर हिला देते हैं। वही समीर अपनी आंखें घुमाकर उसे देखते हुए अंडस को ज्यादा बनने की जरूरत नहीं है, आपको भी पता है जानू पर आपसे भी ज्यादा हक मेरा है, तो अगर मैंने हाँ कर देना तो समझो शौर्य का रास्ता साफ है। वीर शौर्य की तरफ आज से देखा है तो शौर्य अपनी आंखें चमक कर वीर को तसल्ली देते हुए अंडस को आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं हूं ना, मैं आपसे भी पूछूंगा पूछूंगा नहीं, मैं आपको साबित करूंगा कि आपकी बेटी के लिए मुझसे ज़्यादा अच्छा लड़का और कोई नहीं होगा। जब आपको लगे कि मैं अपने टेस्ट में पास हो गया तो आप मुझे अपने दामाद के रूप में स्वीकार कर लेना चाहो तो मुझे अपना दामाद बोल भी सकते हो। मानव और खुशबू जो अभी अभी यहाँ पर आए थे और शौर्य की बात सुनकर अपना सिर हिला देते हैं। मानव शौर्य को खुद कर देखते हुए, जमीन से मूली निकली नहीं है और पहले ही इतने शेख चिल्लियों के सपने देखने लग गई। अरे भाई पहले बड़ा हो जा, कमाने लग जा, फिर अपनी फैमिली सेटल करने के बारे में सोचा। पता नहीं आजकल की जनरेशन को क्या हो गया है। एक हम थे जो अपने माँ बाप के सामने आंख उठाकर भी नहीं देख पाते थे और एक तुम हो इतने पीढ़ी से होकर एक छोटी सी बच्ची का उसके बाप से हाथ मांग रहे हो। अरे शर्म कर लो। अपने पापा की बात सुनकर शौर्य मुंह बना लेता है। वो वीर की गोद से नीचे आ जाता है और सोफे पर अपना मुंह फुलाकर बैठते हुए अंडस को आपको तो बस हमेशा मेरी गलती निकाल होती है या फिर हमारी जनरेशन गैप को लेकर ताना मारना होता है। अरे अगर मैं अभी से ही अपनी कोशिश नहीं करने लगूंगा ना तो फिर बड़ी होकर मेरी जानू को कोई और पसंद आ जाएगा और मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता। मैं जानू से प्यार किया है, मैं उसे अपनी पत्नी बनना चाहता हूँ, फिर हमारी भी फैमिली होगी, हमारे भी बच्चे होंगे और मैं अपने बच्चों को आपकी तरह ताना नहीं मारूंगा। मानव अपने मुंह पर हाथ रखते हुए अंडस को देखा देखा कैसे बातें कर रहा है यह नालायक अपने ही पिता के सामने। अरे थोड़ी सी झूठ मूठ की शर्मी रख ले, अभी तो खुद बच्चा है और अपने बच्चों के बारे में सोच रहा है। इस उम्र में तुम्हें अपनी पढ़ाई के बारे में सोचना चाहिए। मुझे तो समझ नहीं आता कि मेरे सीधे साधे बेटे को अंदर यह उसकी माँ की आत्मा कहाँ से आ गई। खुशबू जो कब से मानव की बातें सुन रही थी वो अब मानव के पैर पर अपने पैर को जोर से मारती है, जिससे मानव उछलने लग जाता है और घूर कर खुशबू को देखा है, लेकिन खुशबू उल्टा उसको ही घूर कर देखते हुए, कब से आपकी बातें सुनी जा रही हूँ, आप जब भी कोई शौर्य अच्छी बात करता है तो खुद को क्रेडिट देते हो और जब ये कुछ भी रोमांटिक बात करता है तो आप मेरे सिर पर आकर बैठ जाते हो। ऐसा तो नहीं चलता जनाब। और वैसे भी मैं कौन सा इसको अकेले इस दुनिया में लेकर आई हूँ, तुम्हारा भी उतना ही इस चीज़ में हाथ है जितना कि मेरा। जा मैं बोलूँ कुछ और।
मानव बस जल्दी से खुशबू के मुंह पर हाथ रख लेता है और उसके सिर पर हल्की सी चपत लगाते हुए अंडरस्को तुम इतनी ज़्यादा बेशर्म क्यों हो, मुझे सच में समझ नहीं आता और मुझे तुमसे प्यार होना था ये भी मेरे समझ के पार है। मैं सच में इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हूँ कि कहीं शौर्य का ये कभी कभी निकलने वाला अवतार अगर हमेशा ऐसा परमानेंट बन गया ना तो मैं कैसे संभाल पाऊंगा दो दो बेशर्मों को।
मानव की बात सुनकर दोनों माँ बेटे अपना मुंह बना लेते हैं। उनकी यह हरकत देखकर पूरा परिवार हंसने मुस्कुराने लग जाता है। पाखी अपने पूरे परिवार को देख रही थी जो कि बहुत ज्यादा खुश था। रणविजय उसके पास आता है और उसको अपने गले से लगा लेता है।
ये सारी खुशियां तभी पॉसिबल हो पाई है जब तुम हमारी ज़िंदगी में वापस आ गई हो। मानता हूँ कि पहले मेरी गलती थी, लेकिन अब मैं कभी भी फिर से वह गलती नहीं दोहराऊंगा। मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूंगा, जहाँ पर भी हमें बात करने की ज़रूरत होगी मैं बात करूंगा। बस तुम इस बार हमें छोड़कर मत जाना, तुम्हारे जाने के बाद हमारा ये परिवार भी बिखर जाता है। पाखी कुछ नहीं बोलता, बस रणविजय के सीने पर अपने सर को रख लेती है, साथ ही साथ अपने हाथ से उसकी पीठ पर शर्ट पर अपनी मुट्ठी कर देते हैं, जिससे रणविजय को अपना जवाब मिल जाता है। वह हल्का सा मुस्कुरा देता है और पाखी पर अपनी पकड़ और ज्यादा काश लेता है। ऐसे ही इन सब के दिन बीतने लगे। मोहित और माही का प्यार भी पवन चल रहा था, वही अंशिका और अग्नि भी धीरे धीरे करीब आ रहे थे। रही बात हमारे रौनक और रानी की, वो अपनी प्यारी सी बच्ची की यार को संभालने में पीसी थे, लेकिन इन दिनों उन्होंने क्यारा के बिहेव में थोड़ा सा फर्क देखा था, क्योंकि उनकी ग्यारह जो उन दोनों के अलावा किसी के पास चेहरा पसंद नहीं करती थी, वो आजकल वरुण के आसपास बहुत ज़्यादा खुश महसूस करते थे, जिसे देखकर रानी के दिमाग में कुछ ना कुछ खिचड़ी बन रही थी। देखते देखते इन सब की शादी का दिन भी आ गया। वीर नंदिनी अंश और रोशनी के साथ साथ आज अंशिका, अग्नि शेखर और सुमन की शादी भी होने वाली थी। मोहित और माही ने तो पहले ही शादी कर ली थी। पाखी के कमरे में देखते देखते इन सब की शादी का दिन भी आ गया। वीर नंदिनी अंश और रोशनी के साथ साथ आज अंशिका, अग्नि शेखर और सुमन की शादी भी होने वाली थी। मोहित और माही ने तो पहले ही शादी कर ली थी। ओफो, ये डोरिया बिना मुझे समझ नहीं आता, मुझे ऐसी अजीब सी ड्रेस क्यों दे दी, इसे पहनना इतना मुश्किल है, उतरना तो इससे भी ज्यादा होगा। पाखी जो कि अपनी चोली की डोरियों से परेशान हो चुकी थी, वो खुद में ही बड़बड़ाते हुए कहती है। तभी उसे रूम का गेट खुलता है और सामने से रणविजय की तेज तर्रार आवाज आती है। अरे घर में शादी है और तुम अभी तक तैयार नहीं हुई, चलो जल्दी नीचे, सब तुम्हारे बारे में पूछ रहे हैं और मैं सबको।
बोलते बोलते जैसे ही रणविजय की नज़र पाखी पर जाती है तो उसकी आंखें पाखी पर ही ठहर जाती है। पाखी ने इस समय बहुत ही खूबसूरत लाल रंग का लहंगा और उसके साथ व्हाइट कलर की चोली पहनी हुई थी जिसमें लाल रंग के लटकन थे। उसने अभी अपनी ओढ़नी ओढ़नी नहीं थी, जिस वजह से उसकी वह पतली सी कमर अच्छे से दिखाई दे रही थी। साथ ही साथ उसकी डोरियां न लगने के कारण उसकी गोरी पीठ की रणविजय की आंखों के सामने थी।
मैं क्या करूं सपना, मुझे यह अजीब सी ड्रेस दे दी है, मुझे समझ नहीं आ रहा इसे पहनूं कैसे, ये डोरिया ही नहीं लग रही। पहले मुझे तो चलिए आप पहले मेरी डोलियां बंद दीजिए, बाद में बाकी का मैं तैयार हो जाती हूँ।
पाखी की बात सुनकर रणविजय धीरे धीरे कदमों के साथ पाखी की तरफ बढ़ने लग जाता है। पाखी भी अपनी डोरियों को छोड़कर अपनी लिपस्टिक उठाकर अपने होठों पर लगने लग जाती है। सुन विजय उसके करीब आ जाता है और उसके हाथ में डोरियां ले लेता है। डोरी लेते समय रणविजय का हाथ पाखी की पीठ पर टच हो गया, जैसे विजय को अपने शरीर में एक अजीब सा कट महसूस हुआ। उसने वो डोरियां लगाते लगाते उसके पीठ पर अपने हाथ को फेरना शुरू कर दिया।
पाखी चौकी अपनी लिपस्टिक लगा रही थी, वह रुक जाती है क्योंकि उसके अंदर एक अजीब सी तड़प जाग रही थी। उसको अपने शरीर में एक अलग सा कट महसूस हो रहा था। वह अपने कंधों को खिलाने लग जाती है तो रणविजय पीछे से ही उसके कंधों को पकड़ लेता है और एक ही झटके में उसे अपनी तरफ खींच लेता है। अब दोनों का चेहरा एक दूसरे के सामने था। रणविजय पाखी के उन लाल होठों को देख रहा था जिन पर अभी अभी पाखी ने लिप ग्लॉस लगाया था। रणविजय आगे बढ़ता है और बाकी के होठों को अपने होठों के बीच में ले लेता है। बाकी अपनी आंखें बंद कर लेती है।
दोनों एक दूसरे को बहुत ही प्यार और एहसास के साथ किस करने लग जाते हैं। उनकी यह किस बहुत ज़्यादा प्यारी और बहुत ज़्यादा रोमांटिक थी। दोनों ऐसा लग रहा था कि जैसे एक दूसरे के रूप में उतरकर एक दूसरे को सुकून पहुंचाना चाह रहे हो। जहां पर पाखी के हाथ रणविजय की पीठ और उसके बालों में थे, वही रणविजय ने अपने हाथों से पाखी के पीठ पर शर्त करनी शुरू कर दी थी। उसका एक हाथ पाखी की कमर को सहला रहा था तो दूसरे हाथ उसकी डोरियों पर पहुंच चुका था। पाखी जिसने ही रणविजय का ठंडा हाथ अपनी ग्राम कमर पर महसूस करते अपनी आंखों को और ज्यादा कस के बंद कर लिया था, तभी उसे महसूस होता है कि उसकी पीठ पर ठंडी हवा पड़ रही है, क्योंकि रणविजय ने एक ही झटके में उसकी चोली की सारी डोरियां खोल दी थी, जिस वजह से उसकी चोली उसके शरीर से अलग हो चुकी थी। पाखी रणविजय से अलग हो जाती है और शर्माते हुए दूसरी तरफ आईने में अपने चेहरे को कर लेती है। उसने दोनों हाथों से खुद को तक रखा था। रणविजय मुस्कुराकर आईने में देखा है और अपना एक हाथ पड़ा कर पाखी का चेहरा ऊपर करता है। पाखी अपनी आंखें खोलकर रणविजय की तरफ देखती है, जिसकी आंखों में सिर्फ और सिर्फ उसके लिए प्यार था, एक जुनून था, एक हसरत थी, जिसे देखकर पाखी शर्मा जाती है और फिर से रणविजय के गले से लग जाती है। रणविजय मुस्कुराते हुए उसे अपनी गोद में उठा लेता है और बेड पर लाकर बहुत ही धीरे से रख देता है। वो भी उसके ऊपर आ जाता है और उसके सीने पर बड़े हाथों को अलग करके उसके सीने को अपने होठों की मदद के साथ चमन लग जाता है। वो उन पर अपने प्यार के निशान भी बना रहा था, जिससे पाखी गहरी गहरी आह भर रही थी।
कुछ ही देर में रणविजय ने पाखी के पूरे बदन पर अपने प्यार की छाप छोड़ दी थी। दोनों ही गहरी गहरी सांस ले रहे थे। दोनों अब उसे नदी के किनारे पर पहुंच चुके थे, जहां से ना तो वह मुड़ का रहे थे और ना ही आगे बढ़ पा रहे थे। रणविजय एक बार उससे अलग होकर पाखी की आंखों में देखा है। पाखी भी समझ जाती है कि रणविजय क्या चाहता है। वह अपनी आंखें बंद कर लेती है और अपने हाथों को खोल लेती है। रणविजय मुस्कुराते हुए पाखी की बाहों में चला जाता है।
पाखी भी रणविजय को पलट देती है और उसकी गर्दन पर अपने होंठ चलाने लग जाती है। रणविजय भी अब गहरी गहरी सांस ले रहा था। कुछ ही पलों में पाखी ने भी रणविजय की गर्दन पर बहुत सारे प्यार के निशान बना दिए थे। रणविजय पाखी को फिर से पलटा है और उसकी आंखों में देखते हुए उसकी रूह में उतर जाता है। पाखी को हालांकि दर्द हुआ था, लेकिन वह अपने प्यार के लिए ये सब कुछ सहन कर जाती है। दोनों एक दूसरे में इस तरह खुल चुके थे कि उन्हें आसपास का कोई होश ही नहीं था। नीचे शादी की तैयारी चल रही थी और यहाँ पर रणविजय पाखी का प्यार मुकम्मल हो रहा था। एक दूसरे को अपना प्यार जाता देने के बाद दोनों थककर एक दूसरे की बाहों में लेते हुए थे कि तभी पाखी के कमरे का गेट शोर शोर से भेजने लग जाता है, जिससे उन दोनों की ही नींद खुल जाती है। बाकी समय को देखते हैं तो पाँच घंटे ऑलरेडी हो चुके थे और अब तो बिल्कुल शादी का मुहूर्त था। रणविजय बाकी अपने पास लेटे हुए रणविजय को देखते हैं, जिसका इतनी शोर में भी आंख नहीं खुली थी। उसे गुस्सा आ जाता है और वह खींचकर एक लात रणविजय को मारती है, लेकिन उसके कारण उसकी भी दर्द महसूस होता है, वो अपना भी पेट पकड़ लेती है। रणविजय जो कि अपने दर्द के कारण पाखी को कुछ कहना चाहता था, लेकिन जब वो पाखी को दर्द में देखा है तो उसका दिल वासी जाता है। वो जल्दी से उसको अपनी बाहों में थमता है और उसके माथे पर किस करते हुए, जाना प्लीज़ इस तरह से मुझ पर गुस्सा मत किया करो, क्योंकि तुम जब भी मुझ पर गुस्सा करती हो तब खुद को भी हट कर लेती हो और मैं ये कभी नहीं देख सकता। अगर तुम्हें मुझको हट करना भी है तो मुझे बता दिया करो, मैं खुद को ही अपने आप हट कर लिया करूँगा। रणविजय की बात सुनकर पाखी का दिल वासी जाता है। वो उसके गर्दन में अपने चेहरे को छुपा लेती है और अपनी प्यार से भरी आवाज़ में अंडस्को मैं तुम पर गुस्सा नहीं करना चाहती, लेकिन तुम हरकतें ही ऐसी कर देते हो कि मुझे ना चाहते हुए भी गुस्सा आ जाता है, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। जाना प्लीज़ इस तरह से मुझ पर गुस्सा मत किया करो, क्योंकि तुम जब भी मुझ पर गुस्सा करती हो तब खुद को भी हट कर लेती हो और मैं ये कभी नहीं देख सकता। अगर तुम्हें मुझको हट करना भी है तो मुझे बता दिया करो, मैं खुद को ही अपने आप हट कर लिया करूँगा। रणविजय प्यार के उसके बालों पर किस करता है और उसको अच्छे से अपनी गोद में बिठाते हुए, ठीक है मैं समझ सकता हूँ मेरी हरकतें भी ऐसी है कि किसी को भी गुस्सा आ ही जाएगा। दम देखो मेरे पापा देखने से कितने शांत लगते हैं, लेकिन जब भी वह मेरे आसपास होते हैं तो उनको गुस्सा आ जाता है, उनका चेहरा ऐसा पड़ जाता है जैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी की सबसे घटिया चीज़ देख ली हो। ये बोलते बोलते हैं रणविजय अपना मुंह बच्चों की तरह सीकर लेता है, जिसे देखकर पाखी को हंसी आ जाती है। हो रणविजय की कनों को पड़ती है और उसकी कनों को सहलाने लगा जाती है। रणविजय उसकी तरफ मुस्कुराते हुए देखकर, वैसे मेरे पापा अगर किसी से सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं तो वो खुशनसीब तुम हो, वरना और तो वो किसी को इतना प्यार किया है, इतना सम्मान भी नहीं देते, खास तौर पर मुझे। तभी गेट पर फिर से लॉक होता है तो रणविजय पाखी को अपनी गोद में उठता है और उसे वस्तु में लेकर चला जाता है। वह उसे व्हाट्सएप में बिठाकर अच्छे से नहला देता है और फिर उसको एक नई लहंगा देता है। वह उसे ऑलमोस्ट तैयार ही कर देता है और फिर जाकर गेट खोलना है, जहां पर समीर गुस्से में मुंह फुलाई और अपनी कमर पर हाथ बंधे हुए खड़ा हुआ था। को आगे मुसीबत, अब इससे डील करो, मुझे समझ नहीं आता ये दुनिया के सारे सनियों को मेरी ही कुंडली में बैठना था क्या?
समीर रणविजय को अपनी उंगली से दरवाजे की तरफ से हटता है और सीधा अपनी माँ की गोद में कूद जाता है। बाकी भी उसे मुस्कुराते हुए अपनी बाहों में थाम लेती है और उसके माथे पर किस कर लेती है। समीर उसे अपना झूठा माता गुस्सा दिखाते हुए, आप जब भी इस आदमी के साथ होती है तो मुझे भूल जाती है, ये बात समीर को अच्छी नहीं लगती। अब प्रॉमिस करो, चाहे आप किसी के साथ भी हो लेकिन आपकी सबसे पहले प्रायोरिटी में ही होनी चाहिए, मेरे सिवा और कोई नहीं। ये ग्रुप में साथ दिखने वाला ओल्ड मैन भी नहीं। हे हे है ये ग्रूम ही साथ दिखने वाला ओल्ड मैन तुम्हारा बाप है, इसीलिए मुझे मेरे बाप होने के रिस्पेक्ट चाहिए। ये तुम जो मुझे बार बार ताने मारते रहते हो ना, देखना किसी दिन तुम्हें सच में पछतावा होगा। मेरी तो कोई कदर ही नहीं है तुम्हें छोटे चूहे। अपने छोटा चूहा किसको बोला बड़े मगरमच्छ, और तुमने बड़ा मगरमच्छ किसे बोला छोटे चूहे? उसे ही जिसे मुझे छोटा चूहा बोला मगरमच्छ। समीर और रणविजय दोनों एक दूसरे को अपना स्वैग दिखा रहे थे। वही पाखी वहां से इन दोनों बाप बेटों की जोड़ी को अच्छा करता हुआ छोड़कर चली गई थी। वह सच में इनकी फीट में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहती थी और ना ही उसका कुछ मूड था। वह नीचे जाकर उसका सामना खुशबू से हो जाता है। अगर अपनी इज्जत बचाने है तो इस लड़की को छोड़कर भागना पड़ेगा, अगर इसलिए मुझे देख लिया ना तो हजार तरह के सवाल करेगी और हर सवाल उल्टा सीधा ही होगा इसका। बाकी अपने ही मन में बोलती है और वहां से भागने की फराक में होती है। लेकिन खुशबू भी अगर हमारी तेज ना हो तो वह खुशबू ही कैसी, वो जल्दी से उसके हाथ को पकड़ लेती है और उसकी तरफ अपनी आंखें नाचते हुए देखने लग जाती है। बाकी खुद को सख्त बनाते, क्या इस तरह से क्या देख रही हो आप? अच्छा हटिए, हमें काम करना है, शादी वाले घर में सौ कम होते हैं। खुशबू उसको ऊपर से नीचे तक देखी है, तभी उसका ध्यान पाखी के लगभग वाइट पर जाता है तो वह उसका मजाक बनाते हुए, क्या इस तरह से क्या देख रही हो आप? अच्छा हटिए, हमें काम करना है, शादी वाले घर में सौ कम होते हैं। अच्छा तुम्हें पता है शादी वाले घर में दस कम होते हैं, लेकिन तुम्हारे गार्डन के ये जो लव बाइट है ना वो तो कुछ और ही बता रहे हैं। पाखी जल्दी से अपने गर्दन पर हाथ रखकर लव बाइट को छुपाने की कोशिश करती है। अरे अरे अब छुपाने की जरूरत नहीं है, मैं क्या है नप सभी ने तुम्हारे और रणविजय के बीच जो चल रहा था वो अच्छे से सुन भी लिया और समझ भी लिया। पाखी की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है, उसके दिमाग में बस यही चल रहा था कि आखिर इन सबको पता कैसे चला। वही खुशबू उसके चेहरे का उड़ा हुआ रंग देखकर जोर जोर से हंसने लग जाती है। मम। तभी वहां पर रानी आई है और खुशबू के सिर पर हल्का सा थप्पड़ लगाते हुए अंदस को मानव सही बोलता है, आप आपके बारे में आप हमेशा ऐसी बेशर्मी भरी बातें करती हो और दूसरों से भी आप सकती हो कि वो आपकी इन बातों पर रिएक्ट करें। खुशबू बच्चों जैसे मुंह बनाते हुए अंडस को उनकी तो बात करिए, हिम्मत उनको तो हमेशा मेरी ही गलती नजर आती है। मुझे समझ नहीं आता अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त करने में ऐसी कौन सी मौत आ जाती है जो मैं अपनी भावनाओं को खुलकर बोल नहीं सकती। तभी वहां पर रानी आई है और खुशबू के सिर पर हल्का सा थप्पड़ लगाते हुए अंडस को मानव सही बोलता है, आप आपके बारे में आप हमेशा ऐसी बेशर्मी भरी बातें करती हो और दूसरों से भी आप सकती हो कि वो आपकी इन बातों पर रिएक्ट करें।
पाखी और रानी दोनों ही नाम ऐसे रहलाती है और वहाँ से मंडप की ओर आ जाती है। यहाँ पर तीनों दूल्हे बहुत ही अच्छी तरीके से सच कर बैठे हुए अपनी दुल्हनिया का इंतजार कर रही थी। पंडित जी वह के तरफ की पूजा करवाते हैं और फिर वह सभी दुल्हनों को बुलाते हैं। पाखी, रानी, सुमन, माही सभी जाती है और नंदिनी, रोशनी और अंशिका इन तीनों को लेकर आ जाती है। जैसे ही हमारे दूल्हे राजाओं की नज़र अपनी अपनी दुल्हनिया पर पड़ती है, वो तीनों तो अपनी जगह से खड़े ही हो जाते हैं। रोशनी के ने बहुत ही प्यारा सा का ग्रीन के साथ रेड मिक्स का लहंगा पहना हुआ था, उसके साथ दुल्हनों का श्रृंगार और मेकअप तो वही हमारी नंदिनी ने लाल रंग का पूरे लहंगा पहना हुआ था, जिसमें उसकी खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ रही थी। वही अंशिका भी किसी से काम नहीं लग रही थी, वह भी मैरून कलर के लहंगे में गजब उठा रही थी। रोशनी के ने बहुत ही प्यारा सा का ग्रीन के साथ रेड मिक्स का लहंगा पहना हुआ था, उसके साथ दुल्हनों का श्रृंगार और मेकअप तो वही हमारी नंदिनी ने लाल रंग का पूरे लहंगा पहना हुआ था, जिसमें उसकी खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ रही थी। वही अंशिका भी किसी से काम नहीं लग रही थी, वह भी मैरून कलर के लहंगे में गजब उठा रही थी। उन लोगों को उनके दुल्हनों के पास बिठा दिया जाता है। अंश, दिन और अग्नि तीनों जल्दी से उनके हाथ को पकड़ लेते हैं। ये देखकर पंडित जी भी अपना सिर हिला देते हैं तो वो तीनों अपने दांत चमका देते हैं। वही हमारी तीनों दुल्हन हो तो शर्म के मारे अपना चेहरा भी उठा नहीं पा रही थी। पंडित जी पूजा करने के बाद कन्यादान के लिए बुलाते हैं। सारिका जी और अभिजीत जी आते हैं। रोशनी का हाथ अंश के हाथ में दे देते हैं। इस बार अपनी पत्नी को खुद से दूर मत जाने देना, गलतियां एक बार माफ होती है, बार बार नहीं। अभिजीत जी की बात सुनकर अंश हमेशा दिला देता है और कसकर रोशनी का हाथ पकड़ लेता है। तो वही नंदिनी का कन्यादान करने के लिए वंश और अंजलि आते हैं। नंदिनी अपनी भरी हुई आंखों से अपने भाई को देख रही थी जो आज उसका पिता बनाकर उसका कन्यादान कर रहा था। वंश की आंखें भी नाम थी, वह भी बहुत ही प्यार के साथ उसका हाथ फिर के हाथ में दे देता है और अपने हाथ जोड़ते हुए, मेरी बहन ने अपनी ज़िंदगी में बहुत दुख देखे हैं, मैं नहीं चाहता कि उसकी ज़िंदगी में और दिखाएं। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम उसकी ज़िंदगी में कभी कोई दुख आने भी नहीं दोगे। बस ये तो एक बाप का प्यार है और उसकी भावनाएं हैं, जिस वजह से मैं तुम्हें फिर से यही रिक्वेस्ट करूंगा, इसको हमेशा खुश रखना। मेरी बहन ने अपनी ज़िंदगी में बहुत दुख देखे हैं, मैं नहीं चाहता कि उसकी ज़िंदगी में और दिखाएं। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम उसकी ज़िंदगी में कभी कोई दुख आने भी नहीं दोगे। बस ये तो एक बाप का प्यार है और उसकी भावनाएं हैं, जिस वजह से मैं तुम्हें फिर से यही रिक्वेस्ट करूंगा, इसको हमेशा खुश रखना। आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मेरी ज़िंदगी में जितनी जगह जानू की है उतनी ही जगह नंदिनी की है। जानू और नंदू दोनों ही मेरी दिल के दो दो हिस्से हैं जिनके बिना मैं कभी रह नहीं सकता, इसीलिए तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपनी सांसों से ज़्यादा इन्हें संभाल कर रखूँगा। वीर मुस्कुराते हुए उन दोनों के सिर पर हाथ रख देता है। वही अंशिका की आंखें नम थी क्योंकि उसका तो कोई माँ बाप ही नहीं था। वह अपना सिर नीचे करे बैठी थी कि तभी कोई उसका हाथ पकड़ता है। अंशिका उसे और देखते हैं जहां पर पाखी और रणविजय खड़े थे।
तुम्हें क्या लगा कि मेरी बीवी बस तुम्हें ऐसे ही अपने बच्चों के समान समझती है? नहीं आँसू, हम तुम्हें सच में अपनी बेटी के जैसी ही समझते हैं। तो जब बेटी का कन्यादान हो तथा उसका कन्यादान नहीं करेगा क्या? और वैसे भी मुझे तो सबसे बड़ा भाग्य प्राप्त होगा, इस दुनिया का सबसे महादानी कन्यादान होता है। पाखी उसकी आंखों की नमी को साफ करती है और उसके सिर पर हाथ रखती है। दोनों उसका हाथ अग्नि के हाथ में देते हैं। साथ ही साथ रणविजय अपने ही भाई को वार्निंग देते हुए, यह मत समझना कि तू मेरा भाई है तो बच्चा जाएगा नहीं। अगर कभी भी हमारी इस फूल जैसी बच्ची की आंखों में मैं आंसू देखे ना तो सोचा तेरा वह दिन धरती पर आखिरी दिन होगा, क्योंकि मैं अपनी बच्ची की आंख में आंसू कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अग्नि मोह बना लेता है और घूर कर अपने भाई को देखते हुए अंडस्को भाई यहाँ पर तो बस कर दीजिए, आज मेरी शादी है और वह लोग अपने दामादों को फूलों के हर खुशियों की सौगात देते हैं और आप अपने दामाद कम भाई को धमकी दे रहे हो, ये कहाँ का इंसाफ है? यह मत समझना कि तू मेरा भाई है तो बच्चा जाएगा नहीं। अगर कभी भी हमारी इस फूल जैसी बच्ची की आंखों में मैं आंसू देखे ना तो सोचा तेरा वह दिन धरती पर आखिरी दिन होगा, क्योंकि मैं अपनी बच्ची की आंख में आंसू कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अग्नि की बात सुनकर अब रणविजय मुंह बना लेता है। पंडित जी शादी की बाकी रस्मों को करने लग जाते हैं। तीन हूँ शेरों के लिए खड़े हो जाते हैं और अग्नि को साक्षी मानते हुए अपने वचनों को देते हैं। उसके बाद पंडित जी उनको सिंदूर और मंगलसूत्र पहनने के लिए बोलते हैं। तीनों ही अपनी अपनी दुल्हनों की मांग में अपने नाम का सिंदूर और उनके गले में मंगलसूत्र को सजा देते हैं। तो उनकी शादी तो संपन्न हुई। हम मिलते हैं कल इन सब की फर्स्ट नाइट के साथ। कुछ रोमांटिक और कुछ वाइल्ड होना होता है, तो कल के चैप्टर का इंतजार करना। और आज के चैप्टर कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर। मुझे पता है कुछ दिनों से आप लोगों को मेरी खत्म होने वाला है और इसका सेकंड सीजन शुरू होने वाला है, जहां से नए हमारे इन सब के बच्चों का प्यार की कहानी शुरू होगी। तो कैसे उन सबको अपने जीवन साथी मिलते हैं और कैसे उनकी कहानी पूरी होती है जानेंगे हमारे उसे सीजन में।